शिवजी को भूल कर भी ये चीजे ना चरहाये, वरना महादेव क्रोधित हो सकते हैं, वे रक्षक भी है और विनाशक भी, बहुत जल्स प्रसन्न भी हो जाते हैं, और क्रोध के रौधर रूप भी धारन कर लेते हैं, महादेव को प्रसंद करने के लिए शिव भक्त कई तरह से पूजा अर्चना करते हैं ताकि उन पर हमेशा महादेव का अशिरवाद बना रहे लेकिन जाने अंजाने में हम कुछ ऐसी चीज़े शिवलिंग पर अर्पित कर देते हैं जिससे महादेव नाराज भी हो सकते हैं शिव पुडान में बताया गया है कि भगवान शिव की पूजा में कुछ बातों का विशेश ध्यान रखना चाहिए कुछ चीज़े ऐसी होती हैं जिनको शिव पूजन के दौरान अशुब माना गया है ऐसा करने से भगवान शिव नाराज हो जाते हैं और पूजा का शुप फल भी नहीं मिलता आईए उन्ही चीजों के बारे में विस्तार से जानते हैं भगवान शिव की पूजा में हल्दी का प्रयोग नहीं किया जाता शास्तरों में बताया गया है कि हल्दी स्त्रीयों से संबंधित वस्तु है और शिवलिंग को पुरुष्टत्व माना गया है इसी वज़े से भगवान शिव की पूजा में हल्दी का प्रयोग नहीं करना चाहिए तुलसी बेहत पवित्रमानी जाती है भगवान शिव की पूजा में तुलसी का भी प्रयोग नहीं किया जाता दरसल इसके पीछे एक पौड़ानिक कथा मिलती है कथा के अनुसार भगवान शिव ने तुलसी के पती असुर जालंधर का वद्ध कर दिया था जिससे क्रोड़ित होकर तुलसी ने खुद को भगवान शिव की पूजा से वंचित कर दिया भगवान शिव की पूजा अर्चना में शंक का प्रयोग नहीं किया जाता इसके पीछे भी एक पौड़ानिक कथा मिलती है कथा के अनुसार भगवान शिव ने दैति संक चूर का वद्ध किया था इसके लिए उनकी पूजा में शंक का प्रयोग नहीं किया जाता शिव जी की पूजा नारियल से होती है लेकिन नारियल पानी से नहीं क्योंकि शिव लिंग पर चढ़ाई जाने वाली सारी चीजे निर्मल होनी चाहिए यानि जिसका सेवन ना किया जाए नारियल पानी देवताओं को चढ़ाय जाने के बाद ग्रहन किया जाता है इसलिए शिव लिंग पर नारियल पानी नहीं चढ़ाया जाता कुमकुम, सिंदूर और रोली से अन्य देवी देवताओं की पूजा कर सकते हैं लेकिन महादेव की पूजा में इनका प्रयोग वर्जित बताया गया है तिल या तिल से बनी कोई वस्तू ना चढ़ाएं ये भगवान विश्णू के मैल से उत्पन्न हुआ माना जाता है इसलिए इसे भगवान शिफ को नहीं अर्पित किया जाना चाहिए लाल फूल का भी इस्तमाल शिवलिंग पूजा में ना करें वहीं ध्यान रखना चाहिए कि शिवलिंग पर हमेशा का से अश्ट धातू या पीतल के बरतन या लोटे से ही जल चरहाएं लोहे या स्टील के बरतन से नहीं कैसी लगी ये जानकारी आपको हमें कॉमेंट्स में जुरूर बताएं और देखते रहें धर्म समवाद मै थी तमिश्री धन्यवाद